नमस्कार, अभिवादन स्वीकार कीजिए हरप्रीत कौर का। आप देख रहे हैं हमारा लाइव और इंटरैक्टिव सत्र हमारे ई विद्या चैनल नंबर नौ पर। जी हाँ, जब हम कह रहे हैं चैनल नंबर नौ, इसका मतलब है कि ये जो हमारा लाइव और इंटरैक्टिव सत्र है हमारे कक्षा नौ के विद्यार्थियों के लिए है। और आज जो हमने विषय लिया है वो है संस्कृत। संस्कृत विषय के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे, समझेंगे पाठ सात यानी अध्याय सात, और इसका शीर्षक है सिकतासेतुः। अब इसका मतलब क्या है, पाठ में हम क्या पढ़ने वाले हैं, ये सब हमें बताने के लिए, समझाने के लिए स्टूडियो में हमारे मेहमान उपस्थित हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आपका परिचय उनसे करवाते हैं। आज हमारे साथ हैं doctor Devaki Nandan Sharma sir, assistant professor हैं D E L N C E R T New Delhi में। सर स्वागत है आपका।
धन्यवाद, नमस्कार।
जी, हमारे जितने भी विद्यार्थी और जो हमारे दर्शक हमें देख रहे हैं, हम आपको बता दें क्योंकि ये एक सजीव प्रसारण है यानी कि लाइव और इंटरैक्टिव सत्र है, तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं, आप हमें ईमेल के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं और आप सर से अपने प्रश्न भी पूछ सकते हैं। तो आप ये ज़रूर करें। और साथ ही साथ अब से थोड़ी देर बाद जब YouTube पर हमारा ये सेशन अपलोड होगा तो आप इस सेशन को दोबारा भी देख पाएंगे। अभी फिलहाल के लिए आप नोट कर लीजिए हमारा फ़ोन नंबर जो है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ। इसके अलावा आप हमें ईमेल लिख सकते हैं D T H dot class nine at C I E T dot N I C dot in. अगर आपके पास कोई सुझाव है, आपकी कोई राय है, कोई प्रतिक्रिया है जो आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो वो भी आप हमें भेज सकते हैं और हमें आपके प्रश्नों का इंतज़ार रहेगा। एक बार फिर आपको बता दें कि नवी कक्षा के हमारे छात्रों के लिए संस्कृत विषय के अंतर्गत आज हम लेकर आए हैं सातवां अध्याय जिसका शीर्षक है सिकतासेतुः। तो सर, मेरा आपसे सबसे पहला जो प्रश्न है वो यही है कि आज हमारे जो विद्यार्थी हैं और जो हमारे दर्शक हैं इस पाठ में क्या एग्जैक्टली पढ़ने वाले हैं, सर प्लीज़ बताएं।
प्यारे बच्चों, जैसा कि पाठ का नाम आप सबने सुना, सिकता सिकतासेतुः। तो इस पाठ में हम तपोदत्त नामक जो एक बालक है जो विद्या अध्ययन नहीं करता है बाल्यकाल में और फिर तपस्या के द्वारा विद्या का अध्ययन करना चाहता है, तो उसको उपदेश देने के लिए, उसको सही मार्गदर्शन देने के लिए इंद्र जो है वो बालू से, मिट्टी से जो है सेतु का निर्माण करता है। तो इसलिए इसका नाम सिकतासेतुः है।
जी।
और वहाँ से जो है इंद्र को जब उपदेश देते हैं तो बालक को समझ में आता है कि हाँ मुझे विद्या अध्ययन गुरुकुल में जाकर करना चाहिए। ये
जी, तो ये तो एक छोटा-सा अ, संक्षिप्त हमें परिचय मिल गया कि हम इस पाठ में क्या पढ़ने वाले हैं। सर, अब आम- मैं आपसे निवेदन करती हूँ कि हम आगे बढ़ते हैं सत्र में और इस पाठ की सर एक रीडिंग करते हैं और साथ-साथ जो शब्द हैं उनके अर्थों को समझते हुए चलते हैं। जी।
ततः प्रविशति तपस्यारतः तपोदत्तः। तो जैसा हमने पहले चर्चा की, यहाँ जो तपस्या में रत जो तपोदत्त है वो प्रवेश करता है तपोदत्तः। अहमस्मि तपोदत्तः, मैं तपोदत्त हूँ। बाल्ये पितृचरणैः क्लेश्यमानोऽपि विद्यां नाधीतवान् अस्मि। बाल्य बचपन में पितृचरणे पिता के द्वारा क्लेश्यमानोऽपि बहुत कहने के बाद भी विद्या विद्यां नाधीतवान, मैंने विद्या का अध्ययन नहीं किया। तस्मात् सर्वै कुटुंबी मित्रैः ज्ञातिजनश्च गर्वितो अभवम। उसके कारण सभी परिवारजनों के द्वारा, मित्रों के द्वारा और जो परिचित लोग हैं उनके द्वारा मेरा जो है अपमान किया गया। ऊर्ध्वम निश्वस्य, लंबा श्वास लेकर कहता है, हा विधे, हे विधाता, किम इदम मया कृतम, मैंने ये क्या किया। कीदृशी दुर्बुद्धि आसीत तदा, मेरी कैसी दुष्ट बुद्धि थी उस समय। एतदपि न चिंतितम यत्, मैंने यह भी नहीं सोचा। परिधानैरलंकारैः भूषितोऽपि न शोभते, नरो निर्मणि भोगी व सभायां यदि वा गृहे। परिधानैः यानी जो अलग अलग प्रकार के वस्त्र हैं, अलंकार और आभूषणों के द्वारा भी शोभा नहीं देता है मनुष्य, उसी प्रकार शोभा नहीं देता है जैसा बिना मणि के नाग, जो सर्प जो है बिना मणि के शोभा नहीं देता है, उसी प्रकार मनुष्य भी अलंकार और आभूषणों के द्वारा बिना विद्या के जो है सभा और घर में यानी कहीं पे भी शोभा नहीं देता है।
जी।
इसलिए विद्या बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये उस बालक को अभी आभास होता है।
जी।
किंचित विमर्शे, थोड़ा सोच करके, भवतु किम एतेन, इससे क्या, दिवसे मार्ग भ्रांतः संध्यायाम यावत यदि गृहम उपेति तदपि वरम। सुबह का भूला अगर शाम को भी घर लौट जाता है, ना असो भ्रांतो मन्यते, उसको भूला नहीं कहते हैं।
हम्म।
अतो अहम इदानीम तपश्चर्या विधातुम वाप्तुम प्रवतोस्मि, इसलिए मुझे अभी तपश्चर्या में तप कर करके विद्या को प्राप्त करने का प्रयास करूंगा।
जी।
जलोच्छल ध्वनि श्रूयते, और वहीं जो है उसको जल की आवाज़ सुनाई देती है, जल तरंगों की। अये कुतो अहम छल ध्वनि, ये यहाँ मुझे कल्लल की ध्वनि कहाँ से सुनाई दे रही है? महामत्स्यो मकरो वा भवेत, ये कोई बड़ी मछली है या कोई बड़ा मगरमच्छ है? पश्यामी तावत, देखता हूँ। पुरुषम एकम सिकताभिः सेतु निर्माणम प्रयासम कुर्वाणम दृष्ट्वा सहासम। पुरुषम एकम, एक पुरुष को सिकताभिः मिट्टी से सेतु निर्माणम, पुल का निर्माण का प्रयासम कुर्वाणम, प्रयास करते हुए देख करके साट्टासम बड़ा ही हंसता हुआ कहता है।
हम्म।
हंत नास्त्य भावो जगति मूर्खाणाम, नास्ति अभावो, यानी इस पूरे जगत में अभाव नहीं है मूर्खाणाम, यानी सृष्टि में मूर्खों का भी अभाव नहीं है। तीव्र प्रवाह या प्रवाहायाम नद्याम मूढ़ोयम सिक्ता भी सेतु निर्मातुम प्रयतते। ये तीव्र प्रवाह में जो है नदी का जैसे पता है बहुत तीव्र प्रवाह होता है, उसमें सिकता भी मिट्टी के द्वारा सेतु का निर्माण संभव नहीं है, तो ये सेतु का निर्माण करने का प्रयास कर रहा है।
जी।
साटहासम पास पार्श्वमुपेत्य, और वो पास में जाता है हंसते हुए और जाकर के कहता है, वो महाशय, अरे महाशय, किम इदम विधीयते, आप यह क्या कर रहे हो? अलम अलम तो श्रम तव श्रमेण, तुम ये जो श्रम कर रहे हो, व्यर्थ श्रम श्रम कर रहे हो, बस करो। पश्य देखो, रामो बबंदम यम सेतुम शिलाभिर्मकरालये विदधत् बालुकाभिस्तं यासि त्वम अति रामताम। कहते रामो बबंदम यम सेतुम, राम ने जिस सेतु को बांधा था शिला भी, शिलाओं के द्वारा मकरालय, तो यहाँ मकरालय जैसे विद्यालय, देवालय, ग्रंथालय, उसी प्रकार से मकर कहते हैं मगरमच्छ को। तो मगरमच्छ का जो आलय, जो रहने का स्थान है, तो ऐसे ही मकरालय के जो भगवान राम ने उस समुद्र को, मकरालय यानी समुद्र, उस समुद्र को जो है शिलाओं के द्वारा बांधा था। अर्थात भगवान राम ने भी सेतु का निर्माण किया था, पर वो शिलाओं के द्वारा सेतु का निर्माण किया था। विदधत बालुकाभिस्तम, और आप तो जो है मिट्टी से, बालू से जो है सेतु का निर्माण करना चाहते हो। यासी यानी तुम जो है भगवान राम से भी ऊपर जाना चाहते हो, अर्थात भगवान राम की जो सामर्थ्य थी उससे भी ज्यादा अपनी सामर्थ्य दिखाना चाहते हो। चिंतयत चिंतिय तावत, तुम सोचो, सिकता भी क्वचित सेतु कर्तुम युज्यते, क्या मिट्टी से भी सेतु का निर्माण किया जा सकता है?
तो जो इंद्र जो था यहाँ पुरुष वेश में, वो कह रहा है, भो तपस्विन, हे तपस्विन, कथम माम अवरोधम करोसि, तुम मुझे क्यों रोक रहे हो?
हम्म।
प्रयत्नेन किम न सिद्धम भवति, प्रयत्न से क्या नहीं सिद्ध हो सकता है? का आवश्यकता शिलानाम, शिलाओं की क्या आवश्यकता है? सिक्ताभिरेव सेतुम करिष्यामि, मैं तो जो है मिट्टी से ही सेतु का निर्माण करूँगा, मिट्टी से ही पुल का निर्माण करूँगा।
हम्म। जी।
कैसे करूँगा? स्वसंकल्प दृढ़तया, अपने संकल्प के बल पर।
हम्म। जी।
तो तपोदत्त कहता है, आश्चर्यम, बड़े आश्चर्य की बात है, किम सिकताभिरेव सेतुम करिष्यसि, क्या तुम मिट्टी से सेतु का निर्माण करोगे? सिकता जल प्रवाहे स्थास्यन्ति किम, मिट्टी में जो है, जो मिट्टी है वो जल के प्रवाह में रुक पाएगी?
हम्म।
भवता चिंतनम न वा, चिंतितम न वा, आपने ऐसा कभी सोचा नहीं? तो पुरुष कह रहा है, सोत्प्रासम चिंतितम चिंतितम, मैंने सोचा था सोचा था, सम्यक चिंतितम, अच्छी तरह से सोचा था। ना अहम सोपान सहायतया अधिरोढ़ुम विश्वस्यमि, मैं जो है सोपान यानी जो सीढ़ियां हैं उनके माध्यम से नहीं, मैं सीधा समुत्पलुत्येव गंतुम समोस्मि, मैं तो छत के ऊपर यानी ऊपर जो है बिना सीढ़ियों के उछल करके भी चढ़ने की सामर्थ्य रखता हूँ, ऐसा मेरा सामर्थ्य है। तो तपोदत्त कह रहा है सव्यंग्यम, बड़े ही व्यंग्य के साथ कह रहा है, साधु साधु, बहुत अच्छा अच्छा आपने कहा। आंजनेयम अपि अतिक्रामसी, जैसे कि उछल करके मैं छत पे जा सकता हूँ, ऐसा जो है उन्होंने पुरुष ने जो कहा। तो तपोदत्त कहता है कि उछल करके जैसे समुद्र पार जो है भगवान राम जब अयोध्या से जो है माता सीता की जानकी के लिए जो जाते हैं, रावण जो चुरा के ले जाता है, तो हनुमान जी जो है हमें सबको पता है कि वो समुद्र को उछल करके लांग करके जाते हैं। तो यहाँ तपोदत्त कहता है आप तो आंजनेय, आंजनेय यानी जो अंजनी का पुत्र जो है अर्थात हनुमान जी जो है उसको भी आप जो है लांगना चाहते हो, अर्थात उनसे भी ऊपर अपने आप को दिखाना चाहते हो।
हम्म।
तो पुरुष कह रहा है सविमर्शम कोत्र संदेह है, इसमें संदेह की क्या बात है।
हम्म।
किंच बिना लिप्यक्षर ज्ञानम तपोभिरेव केवलम यदि विद यदि विद्यावशेष्युस्ते सेतुरेश तथा मम। बिना लिप्यक्षर ज्ञानम, कि इसमें संदेह की क्या बात है। देखो जैसे बिना लिपि और अक्षर के ज्ञान के भी तपोभिरेव तपस्या के द्वारा, केवलम केवल तपस्या के द्वारा आप जो है यदि विद्यावशे स्युस्ते, आप विद्या को वश में करना चाहते हो, अच्छा अर्थात आप विद्या पढ़ना चाहते हो, विद्या का अध्ययन आप जो है तपस्या के द्वारा करना चाहते हो, तो सेतु रेश तथा मम है, तो मैं भी जो है सेतु का निर्माण कर सकता हूँ।
हम्म।
तो इस प्रकार से जब इंद्र कहते हैं तो तपोदत्त सोचता है, सवे लक्ष्यम आत्मगतम, यानी वो अपने आप को अपन चिंतन करता है कि आत्मगतम, मन में, मन ही मन सोचता है, ये तो मुझे लक्ष्य करके कहा जाया, कहा जा रहा है।
हम्म।
अये मामेव उद्देश्य भद्र पुरुषोयम अधिशिपति, यानी मुझे ही उद्देश्य करके ये जो भद्र पुरुष है, ये जो जो भी पुरुष है, ये मुझे व्यंग्य कर रहा है, मेरे को ही लक्ष्य करके बात कर रहा है।
हम्म।
नूनम सत्यम अत्र पश्यामि, और ये सही कह रहा है। अक्षर ज्ञानम विनेव वेदुष्यम वाप्तुम अभिलक्षामि, अर्थात बिना अक्षर ज्ञान के भी, यानी मैंने तो अभी अक्षर ज्ञान ही नहीं लिया है और बिना उसके मैं वेदुष्य प्राप्त करना चाहता हूँ, वो भी कैसे?
हम्म।
तद इयम भगवत्याः शारदायाः अवमानना, ये भगवती शारदा की अवमानना है।
हम्म।
गुरुगृहम गत्येव विद्याभ्यासो मया करणीय है। गुरुगृहम यथा मुझे गुरुजी के घर में, अर्थात पहले गुरुकुल चलते थे तो मुझे गुरुकुल में जाकर के ही विद्या का अभ्यास करना चाहिए।
जी। हम्म।
पुरुषार्थे रेव लक्ष्यम प्राप्यते, पुरुषार्थ से ही लक्ष्य की प्राप्ति होती है।
जी।
ये तपोदत्त अब तक मन में सोच रहा था, अभी प्रकाशम प्रकट में कहता है, भो नरोत्तम, हे नरों में उत्तम नरोत्तम, ना अहम जाने, मैं नहीं जानता, यत को अस्ति भवान, आप कौन हो, परंतु भवद भी उन्मीलितम में नयन युगलम, आपने मेरे दोनों आंखें खोल दी है।
हम्म।
अर्थात मुझे नहीं पता आप कौन हो, पर आपने ये जो मुझे उदाहरण के रूप में समझाया है, आपने मेरी आंखें खोल दी है। तपो मात्रेण विद्याम वाप्तुम प्रयत्नमान, तप के द्वारा ही मैं विद्या को प्राप्त करने का प्रयत्न कर रहा था। अहमपि सिक्ताभिरेव सेतु निर्माण प्रयासम करोमि, अर्थात मैं तप तपस्या के द्वारा विद्या को प्राप्त करना चाहता था, मैं भी वैसा ही काम कर रहा था जैसे आप मिट्टी से सेतु का पुल का निर्माण कर रहे थे, तो मैं भी एक तरह से मिट्टी से ही पुल का निर्माण कर रहा था।
हम्म।
तद इदानीम विद्याध्ययनाय गुरुकुलमेव गच्छामि, इसलिए मैं अब विद्या के अध्ययन के लिए गुरुकुल ही जाता हूँ। सप्रमाणम गच्छति, और प्रणाम करते हुए चला जाता है। तो ये ऐसा इस पाठ का एक सामान्य सा परिचय था।
जी सर, बहुत ही सुंदर पाठ है और इससे बहुत अच्छी शिक्षा भी प्राप्त होती है। सर, नवी क्लास के जो नौवीं कक्षा के छात्र हैं उनके लिए ये पाठ लिया गया है। और सर, मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि नौवीं कक्षा के छात्रों के लिए इस पाठ को उनके जो करिकुलम में सम्मिलित किया गया है उसका महत्व क्या है सर, रेलेवेंस क्या है उसका?
प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सबको इस पाठ के अर्थ के माध्यम से समझ में भी आया, वस्तुतः ये जो कालखंड होता है, ये जो युवावस्था या बाल्यावस्था होती है, उसमें हमारे पेरेंट्स जो है हमें पढ़ने के लिए, अध्ययन करने के लिए बहुत आग्रह करते हैं, पर फिर भी हमें आलस्य के वशीभूत होकर के या अन्य अन्य कारणों से हमारा पढ़ाई में रुचि न होने के कारण हम उस समय नहीं पढ़ते हैं। पर जब युवावस्था से हम आगे जीवन यापन के लिए जब जीवन भर जो है उस चीज़ को याद रखते हैं कि देखिए उस समय पिताजी ने कहा था, माताजी ने कहा था, हमारे गुरुजनों ने कहा था कि अध्ययन करिए, वो आपके जीवन के लिए उपयोगी होगा। तो उसी प्रकार से ये बालक भी जो है पाठ की शुरुआत में ही ये कहता है कि मेरे बंधुजनों ने, मेरे मित्रजनों ने, मेरे परिवार जनों ने मुझे बहुत कहा और उस समय मेरा अपमान भी बहुत किया, पर फिर भी मैंने अध्ययन नहीं किया। अब मुझे आभास हो रहा है कि मैंने उस समय बड़ा ही गलत कार्य किया, मुझे उस समय पढ़ना चाहिए था।
जी।
तो ऐसा आप लोगों के लिए भी यह है कि हमें इस समय अध्ययन जो है मन लगा करके करना चाहिए।
जी बिल्कुल सर, बहुत ही सुंदर शिक्षा प्राप्त होती है इस पाठ से। सर अब इस जो पाठ्य पुस्तक में इस अध्याय से जुड़े हुए कुछ अभ्यास हैं वो सर देख लेते हैं।
ज़रूर। जैसा कि प्रथम अभ्यास जो है वो हमारा है एक पदेन उत्तरत। तो हम जो है यहाँ एक पदेन उत्तरत इस प्रश्न का जो उद्देश्य है कि हम पूरे प्रश्न को पढ़ते हुए यहाँ पे एक प्रश्नवाचक पद होता है, जैसे कह बाल्य विद्या विद्याम न अधीतवान।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ कह यानी कौन जो है बचपन में विद्या का अध्ययन नहीं करता है, तो तपोदत्त है। तो तपोदत्त जो है बाल्य बचपन में विद्या का अध्ययन नहीं करता है।
जी।
तपोदत्तः कया विद्याम अवाप्तुम प्रवृत्तः अस्ति, तो वो कैसे विद्या को अध्ययन करना, विद्या कैसे प्राप्त करना चाहता था, तो तपसा, वो तपस्या के द्वारा जो है विद्या को प्राप्त करना चाहता। मकरालय कह शिला भी सेतुम बबंध है, तो समुद्र के ऊपर शिलाओं के द्वारा जो है सेतु का निर्माण किसने किया, तो श्री राम है। मार्ग भ्रांत संध्याम कुत्र उपैति, जो रास्ता भूल जाता है और वो शाम को वापस लौट के कहाँ आता है, तो गृहम, घर को लौट करके आता है।
हम्म।
पुरुषः सिकता भी किम करोति, जो पुरुष है वो मिट्टी से क्या करता है, तो मिट्टी से सेतु निर्माण का कार्य जो है वो करता है। आ, यहाँ जो है पूरे वाक्य में हमें उत्तर देना है।
हम्म।
अनधितः तपोदत्तः कई गर्वितो अभवत, जो अनधीत जो तपोदित है वो उसको किसने उसका अपमान किया?
जी।
तो कहते हैं तपोदत्तः सर्वै कुटुंबी मित्रै ज्ञातिजनै च ग्रहीतः अभवत। तो बचपन में जो है उसको मित्रों ने, परिवारजनों ने, कुटुंबी जनों ने, तो उन्होंने उसका अपमान इसलिए नहीं किया कि उसको पढ़ना चाहिए, उसके लिए उन्होंने बार बार उसको आग्रह किया।
हम्म।
तपोदत्तः केन प्रकारेण विद्या माप्तुम विद्यां वाप्तुम प्रवृत्तो अभवत्। तो तपोदत्त किस प्रकार से विद्या को प्राप्त करना चाहता है, ये एक पदेन में भी यह प्रश्न था। तो तपोदत्तः तपश्चर्यया विद्यां वाप्तुम प्रवृत्तो अभवत्। तपोदत्तः पुरुषस्य का चेष्टा चेष्टां दृष्ट्वा असत्। तपोदत्त पुरुष की कौन सी चेष्टा देख करके हंसता है?
जी।
तो सिकता भी सेतु निर्माणम प्रयासम कुर्वाणम पुरुषम दृष्ट्वा तपोदत्तः असत।
हम्म।
तो मिट्टी से जो है सेतु का निर्माण करते हुए देख करके वो हंसता है। तपो मात्रेण विद्यां प्राप्तुम तस्य प्रयासः कीदृशः कथितः। तो तपो मात्रेण विद्यां प्राप्तुम तस्य प्रयासः सिकता भी एव सेतु निर्माण प्रयासः कथितः, कि वो भी जो है वैसे ही आ, मिट्टी के द्वारा सेतु की तरह निर्माण का प्रयास कर रहा है।
हम्म।
अंते तपोदत्तः विद्याग्रहणाय कुत्र गतः, अंत में वो कहाँ जाता है? तो अंते तपोदत्तः विद्याग्रहणाय गुरुकुलम गतः। यहाँ जो है चार पद दिए हैं, चार शब्द दिए हैं, उनमें से जो अलग प्रवृत्ति का है उसको हमें अलग निकालना है। जैसे निस्वस्य चिंतय विमर्श्य उपेत्य, तो इसमें बाकी तीनों जो है वो लेप लेप प्रत्यांत है और चिंत्य जो है ये अलग है।
हम्म। हम्म।
ऐसे ही विश्वस्यमी पश्यामि करिष्यामि अभिलषामि, तो इसमें करिष्यामि जो है वो लिट लकार का है, बाकी तीनों लट लकार के हैं। तपो भी दुर्बुद्धि सिकता भी कुटुंबी, तो इसमें दुर्बुद्धि जो है अलग प्रवृत्ति का है। यहाँ ऐसे ही चौथे प्रश्न में हमें जो है आ, सर्वनाम पदानि कस्मै प्रयुक्तानि, तो अलम अलम तव श्रमेण, तो ये किसके लिए कहा गया है? तो पुरुषाय। न अहम सोपानमा रट्टम अधिरोढ़ुम विश्वसमी, ये किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? पुरुषाय। चिंतितम भवता नवा, आपने सोचा नहीं सोचा, तो ये पुरुष पुरुषाय, ये भी पुरुष के लिए कहा गया है।
हम्म।
गृहम गृहम गत्ये विद्याभ्यासो मया करणीयम, तो ये तपोदत्त के लिए कहा गया है, तो तपोदत्ताय। चतुर्थी विभक्ति यहाँ आती है कस्मै प्रयुक्तानि, तो यहाँ सब में पुरुषाय पुरुषाय तपोदत्ताय, सब में चतुर्थी विभक्ति लगेगी। भवद्भि उन्मिलितम में नयन युगलम, आपने मेरी दोनों आंखें खोल दी, ये भी तपोदत्त ने ही कहा था, तो तपोदत्ताय।
अधोलिखितानि कथ, कथनानि कः कम प्रति कथयति। ये जो वाक्य है, किसने किसको कहा? कह यानी किसने और कम यानी किसको कहा? हा विधे किम इदम मया कृतम, हे विधाता मैंने ये क्या कर दिया। तो ये तपोदत्त कहता है और किसको कहता है? अपने आप को ही कहता है। तो आत्मानम।
जी।
भो महाशय किम इदम विधीयते, हे महाशय ये आप क्या कर रहे हैं? तो ये भी तपोदत्त ने कहा पुरुषम, पुरुष को।
हम्म।
भो तपस्विन कथम माम अवरोधम करोसि, हे तपस्वी मुझे मुझे आप क्यों रोक रहे हैं? तो ये पुरुष ने कहा था तपोदत्त से, तो पुरुष है तपोदत्तम। सिकता जल प्रवाहे स्थास्यन्ति किम, मिट्टी जो है जल प्रवाह में रुकेगी क्या?
जी।
ये तो ये प्रश्न तपोदत्त करता है किससे? पुरुष से। तो तपोदत्त है पुरुषम।
राइट। जी सर, हमारे पास समय अब काफ़ी कम रह गया है, तो अ, सर आप जल्दी से सर जो भी है उसको आप थोड़ा सा प्लीज़ रैप अप कर दें।
हाँ हाँ, ना हम जाने कोस्ति भवान, तो यहाँ तपोदत्त पुरुष से कहता है।
जी।
अगले, अगला जो पांचवा प्रश्न है उसमें जो है हमें प्रश्न निर्माण करना है।
हम्म।
तो यहाँ जो तपोदत्त है तपश्चर्या विद्यां वाप्तुम पर्वतोऽसि, तो यहाँ कया तपश्चर्या कया, तपोदत्तः कः, पुरुषः नद्यां सिक्ता भी, तो नद्याम अस्य स्थाने कस्याम या कुत्रापि भवितुं शक्नोति। अक्षर ज्ञान, अक्षर ज्ञानम तो कम, विद्याध्ययनाय तस्य स्थाने किमर्थम, और गुरुग्रहम तो कुत्र। ऐसे ही छठा जो प्रश्न है वो आपको समास का है। अक्षराणाम ज्ञानम अक्षर ज्ञानम, सिक्तायाः सेतु सिकतासेतुः, पितृचरणै पितृचरणै, गुरुगृहम गुरुगृहम, विद्यायाः अभ्यास है विद्याभ्यास है। ऐसे ही समस्त पद का विग्रह करना है।
जी, तो जो भी हमारे शिक्षार्थी, हमारे दर्शक, हमारे जो छात्र हैं वो ये देख रहे हैं, यहाँ पर हमें इस सत्र को समाप्त करना होगा। सर समय का अभाव है, लेकिन हम आपको धन्यवाद देना चाहेंगे, आपने अपना कीमती समय हमें दिया और इतने अच्छे से पाठ हमें समझाया, ये अभ्यास हमें समझाए जो कि हमारे छात्र ज़रूर अच्छे से कर पाएंगे। तो धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
और अब हमारे छात्रों के लिए, दर्शकों के लिए एक बहुत ही ज़रूरी सूचना, हमें आपको ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि C I E T N C E R T इस वर्ष के लिए अखिल भारतीय बच्चों की शैक्षिक ई कंटेंट प्रतियोगिता की घोषणा कर चुका है। तो यदि आप एक शिक्षक, शिक्षक प्रशिक्षक, छात्र या स्वतंत्र शैक्षिक ई कंटेंट निर्माता हैं तो आप प्रतियोगिता के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ ई कंटेंट भेजने के लिए आमंत्रित हैं। अधिक जानकारी एवं प्रवेश फॉर्म के लिए कृपया सी आई ई टी की वेबसाइट देखें अथवा स्क्रीन पर दिखाए जा रहे क्यू आर कोड को स्कैन करके भी आप वेबसाइट तक पहुंच सकते हैं। हम आपको यहां पर बताना चाहेंगे कि आपकी जो प्रविष्टियां हैं वो हमें 20 जनवरी 2024 तक मिल जानी चाहिए, तो ये बेहद ही ज़रूरी रहेगा। और इसी के साथ ही सत्र को यहीं पर समाप्त करते हैं, लेकिन आप हमारे साथ जुड़े रहिए हमारे अगले लाइव और इंटरैक्टिव सेशन के लिए। हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।